मिवात जिले के स्वास्त वहाग से एक बड़ी खबर सामनी आ रही है आपको बता दे कि हर्यना के सबसे पिछडे मिवात जिले में भी वैक्स निशन अब रपतार पकड़नी लगा है कोरोना महामारी से चान पचाने के लिए वैक्सिन ही सबसे कारगर हतियार है इस बात को अब लोग लगातार समझ रहे हैं ठीका करन कराने के लिए आगे आने लगे हैं सुरुआत मिराच्चे में सबसे कम ठीका करन इसी जिले में था लेकिन अब स्वास्त वहाग के अधिकारि लोगों को अब तक लग चुकी है तथा दूसरी टोच 9,988 लोगों को लगाई जा चुकी है अब तक मिवात जिले भर में 79,524 लोगों को टीका लगाय जा चुका है डाक्टरों के मुताबिक टीका लगने के पाफचूत भी लोगों को घरों से बाहर निकलते समय मास्क लगा कर रखना होगा, सोशल डिस्टैंसिंग का ख्याल रखना होगा तथा बार बार हातों को साबन से धोना जरूरी है डाक्टरों के मुताबिक टीका करन से पहले हर व्यक्ति को कोविड एप पर जाकर ओनलाइन रजिस्टेशन कराना होगा 18-44 वर्स आयू के लोग रजिस्टेशन कराने के बाद ही इंजेक्शन लखवाने के लिए स्लोट खुलने पर अपोइंटमेंट लेंगे तब उसको इंजेक्शन लगाया जाएगा लेकिन 45 वर्स आयू से अधिक के व्यक्ति सिर्फ अपना रजिस्टेशन कराने के बाद अपना टीका करन करा सकते हैं टीका करन पूरी तरह से सरकारी अस्पतालों में मुप्त लगाये जा रहा है इसके लिए अब लोगों को काओं काओं चाकर जागरू किया जा रहा है और कैम्प भी आयोजित किया जा रहे हैं ताकि मिबात जिले में कॉरोना वैक्सिनिसन रब्तार पकड़ सके वैक्सिन लगवाने सरकारी अस्पताल पहुंच रहे लोगों में भी कॉरोना वैक्सिन लगवाने को लेकर अब उत्साहा दिखाई दी रहा है कुल मिलाकर जान है तो जाहान है का फार्मूला अब लोगों को ठीक तरह से समझ आ रहा है जिले में अभी वैक्सिन का पूरा स्टॉक है ज्यादा से चाता लोग आ गया कर अपना टीर का करण करा सकते हैं आप देखरें नुहू मिवास से लियाकत अलिक रिपोर्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजएगा अब तक 59,536 लोगों को फजडोज गोईड वैक्सिन की लगाई जा चुकी है और बात करें सेकेंड डोज की तो 9,988 लोगों को अब तक सेकेंड डोज लगाई जा चुकी है इसके साथ टोटल बात करें हम तो 79,524 लोगों को अब तक कोविड वैक्सिन लगाई जा चुकी है इसके साथ ही साथ मैं आपको ये कहना चाता हूँ कि कोविन एप पे चाके आप अपने कोविड वैक्सिन के लिए रेजिस्टेशन कराएं और अपनी बारी का इंतजार करवाते हुए अपना वैक्सिन करवाएं और इसके साथ भी अगर वैक्सिन लगवाली है तो उसके बाद भी आप सोशल डिस्टेंसिंग, हैंड सैनिटाइजिंग और फेज मास्क का प्रियोग करें जिससे कोविर के खंगरों से बता जा सकता है सरकार का और इससे बहुत पायदा हो रहा है आम नागरिकों और सरकार ने बहुत अच्छी योजना चला रख्ये जो हुआ यह महामारे फैलरी है उससे बचने का सबसे अच्छा तरीका है और सभी नागरिकों को जागरूप होना चाहिए और अवस्य ही इसको लगवाना चाहिए ये भी देखो कितने अच्छे करमचारी इतनी मेहनत कर रहे हैं आप भी कितनी मेहनत कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छा तरीका है और ये काम लगातार जारी रखना चाहिए बहुत गाउं में जागरुपता फैली है जिस तरीके से भी हमारी थी और लोगों ने देखा अब लोग आ रहे हैं जागरुप भी हो रहे हैं और काम भी लगातार चल रहा है तो यह बहुत अच्छी बात है सभी को आगे आना चाहिए और इस काम के और अग्रिसर होना नहीं होगी और को ना से बचाओ होगा इससे हरा आदमी लगोना चाहिए जिससे को अपने को बचा सके सेव कर सके और दूसरों को भी सला दे कि मुझे इस वेक्षिंग से कुछ नहीं हुआ मैं सेफ हूं ठीक हूँ और आगे कि कुछ नहीं होगा और उनकी वलाई के लिए ह क्या आप दोनों डोज लगवा लिए कि दोनों डोज लग तकी हैं कि यह तकी पहली नुक्षान कोई फाइदा ही खाइदा आप अब ली पडिकी जागूर होना चाहिए है अब सब तो प्रक्तिका लेना चाहिए झाल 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 झाल